Government PG college Baran Rajasthan. SITARAM BAIRWA, assistant professor, department zoology, BSc third year, subject zoology, BSc third year, subject zoology, paper third, unit first, Kota university of Kota के सिलेबस के अकॉर्डिंग आज बच्चों हमको, हम आपको यूनिट फर्स्ट से लेसन एस्ट्रस चक्कर के बारे में बताएंगे। एस्ट्रस चक्कर क्या होता है तथा कितने प्रकार का होता है। एस्ट्रस साइकिल, इसके अंतर्गत जंतुओं में जनन चक्कर का पाया जाना सामान्य प्रोसेस होता है। मैमल्स में जनन चक्कर का पाया जाना विशेषकर स्त्रियों में महत्वपूर्ण होता है। मैमल्स में सभी फीमेल सिर्फ कुछ विकसित प्राइमेट्स को छोड़कर लाइफ सर्किल के कुछ समय में ही पॉपुलेशन के लिए इजाज़त देते हैं। इस जनन चक्कर का काल जब सेल्फ ओव्यूलेशन होता है तब फीमेल नर को ग्रहण करने के लिए रेडी हो जाती है, उसे हिट पीरियड या एस्ट्रस कहते हैं। प्राइमेट्स में कोपुलेशन निश्चित काल में नहीं होता तथा हिट पीरियड भी नहीं होता। यहाँ जन्म चक्कर को रजोधर्म के प्रारंभ से ही ज्ञात किया जाता है। अतः मैमल्स में टू प्रकार के जन्म चक्कर पाए जाते हैं, एस्ट्रस तथा मेंस्ट्रुअल साइकिल। एस्ट्रस चक्कर, एस्ट्रस चक्कर लोअर कैटेगरी के एनिमल्स में एस्ट्रस चक्कर का पाए जाना मुख्य कैरेक्टर होता है। इस चक्कर में न सिर्फ पॉपुलेशन की इच्छा जागृत होती है परंतु गर्भाशय, यूटेरस एंड वेजाइना में भी कई चेंजिंग होते हैं।
तथा फर्टिलाइज्ड ओवा को ग्रहण करने के लिए अपने आप को फीमेल रेडी रहती है। यूटेरस का भीतरी स्तर थिक हो जाता है तथा रुधिरवाहिनियाँ और ग्रंथियों की संख्या में ग्रोथ हो जाती है। यह क्रिया ओव्यूलेशन के कुछ समय पहले ही पूर्ण होती है। अगर यूटेरस फर्टिलाइज्ड ओवा को ग्रहण नहीं करता तो फिर से सामान्य अवस्था में चेंज हो जाता है। फीमेल में चक्कर कुछ समय बाद फिर से होता है। यह अलग-अलग स्पीसीज में डिफरेंट टाइप के बाद होता है। ब्रीडिंग सीजन में एस्ट्रस चक्रों की संख्या के अनुसार मैमल्स को तीन सीरीज में डिवाइड किया गया वैज्ञानिकों ने: मोनोएस्ट्रस, डायस्ट्रस, पॉलीएस्ट्रस। मोनोएस्ट्रस जिन निम्न लोअर कैटेगरी के मैमल्स में एक ब्रीडिंग सीजन में एक एस्ट्रस चक्कर पाया जाता है, जिसे मोनोएस्ट्रस कहते हैं। यह एक प्रजनन ऋतु में एक एस्ट्रस चक्कर ही पाया जाता है, इसके अंतर्गत एक से अधिक नहीं पाया जाता है, जो अधिकतर वाइल्ड एनिमल्स या जंगली जंतुओं में होता है। एग्जाम्पल जंगली कुत्ता, वाइल्ड डॉग्स तथा नेक्स्ट चक्कर डाइस्ट्रस। यह भी बिल्ली में जैसे एक वर्ष में दो एस्ट्रस चक्कर पाए जाते हैं तथा इस अवस्था को डाइस्ट्रस कहते हैं। इसके अंतर्गत एक वर्ष में दो चक्कर पाए जाते हैं, इसलिए इसको डाइस्ट्रस नाम दिया गया वैज्ञानिकों ने। नेक्स्ट पॉलीएस्ट्रस, इसके अंतर्गत एक वर्ष में दो से अधिक एस्ट्रस चक्कर पाए जाते हैं और उसे पॉलीएस्ट्रस कहते हैं। फीमेल रेट्स में प्रत्येक पाँच दिनों बाद एस्ट्रस चक्कर की पुनरावृत्ति होती है।
जबकि गिनी पिग में प्रत्येक पंद्रह दिनों बाद एस्ट्रस चक्कर की अवस्था आती रहती है। एस्ट्रस चक्कर को अनेक चार अवस्थाओं में डिवाइड किया गया है। प्रोएस्ट्रस, एस्ट्रस, मेटाएस्ट्रस तथा डाइएस्ट्रस। प्रोएस्ट्रस यह एस्ट्रस चक्कर की प्रथम स्टेज होती है। इसे निर्माण करने की अवस्था भी कहते हैं या बिल्डिंग स्टेज भी कहते हैं, जो बिल्डिंग बनाने की अवस्था होती है। इसमें ओवा फोलिकल सहित ग्रोथ करता है, साथ ही पुट के द्रव में भी ग्रोथ होती है, जिसमें एस्ट्रोजन हार्मोन्स उपस्थित होता है। इस स्टेज में यूटेरस एंड वेजाइना कंजेस्टेड हो जाती है तथा संकुचित हो जाती है, सिकुड़ साथ ही एक स्वच्छ रुधिर वर्णी या क्लियर सेंग सेंगविनस फ्लूइड का सेक्रेशन होता है। वेजाइना वेजाइनल एपिथेलियम में प्रोलिफेरेशन की क्रिया होना प्रारंभ हो जाती है, जिसे प्रचुरोद्भवन कहते हैं। यह प्रोसेस फोलिकल द्वारा स्रावित एस्ट्रोजन हार्मोन के कंट्रोल में होती है। वे वेजाइनल स्मीयर बहुत सारी केंद्रीकृत या न्यूक्लिएटेड एपिथेलियल सेल्स देखी जा सकती है, क्योंकि यह प्रोलिफेरेशन द्वारा बनती है। इस स्टेज में पॉपुलेशन नहीं हो सकता। सेकंड स्टेज इसे एस्ट्रस कहते हैं। यह स्टेज प्रोएस्ट्रस के बाद होती है तथा प्रोलिफेरेशन स्टेज के बाद आती है। इसे हिट पीरियड एस्ट्रस भी कहते हैं तथा इस अवस्था में फीमेल हिट पीरियड स्टेज में आ जाती है।
इस समय में विजाइना एपिथेलियम और अधिक मोटी हो जाती है, थिक हो जाती है तथा बाह्य स्तर पर हल्का सा केराटिन जमा हो जाता है। इस स्थिति को विजाइना आलेप में कॉर्निफाइड तथा शल्कीय कोशिकाएँ दिखाई देने लगती है। यूटेरस में कंजेगेशन कंजेशन अधिकतम हो जाता है तथा इस अवस्था में ओव्यूलेशन होता है तथा फीमेल के प्रेग्नेंट होने की संभावना बन जाती है। डिफरेंट टाइप के एनिमल्स में यह समय अलग अलग होता है। एग्जाम्पल के तौर पर बिल्ली में यह नौ से पंद्रह घंटे का तथा डॉग कुत्ते में नौ दिन तक रहता है। इस समय अगर फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो प्लेसेंटा का निर्माण होता है तथा यूटेरस प्रारंभ हो जाती है। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता तो यह तीसरी स्टेज मेटाएस्ट्रस प्रारंभ हो जाती है। मेटाएस्ट्रस जो नेक्स्ट स्टेज है, तीसरे नंबर की, थर्ड नंबर की, यह स्टेज एस्ट्रस स्टेज के बाद वाली होती है।
हेलो।
इस स्टेज में प्रमुख रूप में
नहीं सीता वाली मंदिर के उधर है इधर इधर वापस आओ।
प्रमुख रूप में कार्पस ल्यूटियम का डेवलपमेंट होता है।
राजपूताना किराना स्टोर है ना।
यह स्टेज ओव्यूलेशन के तुरंत बाद में होती है।
नहीं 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 इधर है इधर।
इस अवस्था में फॉलिकल सेल्स ओव्यूलेशन के बाद
वापस आओ वापस आओ।
anterior pituitary glands luteinizing hormone के इफेक्ट में कार्पस ल्यूटियम का निर्माण करती है।
Rajputana Rajputana किराना स्टोर है ना। वहाँ पे वाली गली में है ना।
इस समय एस्ट्रोजन का स्तर कम हो जाता है तथा प्रोजेस्टेरोन का स्तर बढ़ जाता है। कार्पस ल्यूटियम द्वारा स्रावित प्रोजेस्टेरोन द्वारा अन्य परिवर्तन होते हैं। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता तथा फीमेल प्रेग्नेंट नहीं होती तो कार्पस ल्यूटियम
हाँ वाली गली में जाओ इधर आती है वो मस्जिद की तरफ आती गली।
डिजनरेट हो जाता है तथा अपघटित हो जाता है।
तथा जनन अंगों में वही परिवर्तन समाप्त हो जाते हैं।
हाँ इसी गली में आना लेकिन फिर नीचे आती है टेक टेक पे आना है।
समाप्त हो जाते हैं। मोनोएस्ट्रस मैमल्स में, जैसे खरगोश में फर्टिलाइजेशन न होने के उपरांत भी
हाँ भाई इधर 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 इधर।
प्रेग्नेंट जैसे परिवर्तन होते देखा गया है।
आप गए ना वो वो गए हो ना नीचे गए हो ना
यूटेरस तथा मैमल्स में भी परिवर्तन होते हैं।
ऊपर आता है ऊपर जिसमें वो वो आर सी सी आर सी सी पड़ रही है ना
यह प्रोसेस स्यूडो प्रेगनेंसी कहलाती है।
उधर के सामने वाली गली में आ जाओ।
तथा कॉर्निफाइड सेल्स या वेजाइना आलेप में केराटिन एपिथेलियम सेल्स और रुधिर और श्वेत रुधिर कणिकाएँ भी पाई जाती हैं। इसके साथ ये मेटा एस्ट्रस कंप्लीट होती है। इसके बाद नेक्स्ट
ये आप गली और ये बारिश ये आना ये ये टेक टेक पे
डाइएस्ट्रस स्टेज आती है। यह डाइएस्ट्रस यह विश्रांत अलैंगिक काल होता है तथा पॉलीएस्ट्रस जंतुओं में यह बहुत कम समय का होता है तथा इस अवस्था में अगले एस्ट्रस चक्कर के लिए रेडी होती, होता है। इस अवस्था में कार्पस ल्यूटियम निष्क्रिय हो जाता है। चूहों में यह चार से पाँच दिन का होता है। योनि आलेप में डब्ल्यूबीसी, एपिथेलियम सेल्स व म्यूकस पाया जाता है। एनेस्ट्रस यह मोनोएस्ट्रस जंतुओं में यह विश्रांत अलैंगिक काल या रेस्टिंग सेक्सुअल पीरियड होता है, जिसमें सेक्सुअल या लैंगिक जनन नहीं होता। यह अगली प्रजनन ऋतु के आने तक जारी रहता है। जब अगली प्रजनन ऋतु आती है, रिप्रोडक्शन सीजन आता है, ब्लीडिंग सीजन आता है, तो फिर से ओवरी उत्प्रेरित होते हैं तथा नया एस्ट्रस चक्कर प्रारंभ होता है। इसके साथ ही आज का वीडियो तथा लेसन जो एस्ट्रस चक्कर का है वह कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेसन नेक्स्ट डेज पे कराया जाएगा।
इसके साथ ही आज का लेसन कंप्लीट होता है। थैंक्स।